सापा राष्ट्रिय अध्यक्ष अखिलेश यादव सियर मंदिर पहुंचे सियर देवी मंदिर पर चाया नेजा निशात समाज के राष्ट्रिय अध्यक्ष के आगरह पर आयोजित किया गया था कार्यक्रम. अखिलेश यादब बोले धार्मिक स्थलों से हमारा पुराना नाता रहा है प्रदेश की सरकार लूट गुंडागर्दी उत्पीलन शोशन बराबर कर रही है नकसली हमले पर बोले सरकार की दिलाई के चलते मारे गए हमारे जवान दो 2022 में सरकार होगी कोरोना वैक्सीन पर बोले वैक्सीन लगवाने के बावजूद भी निकल रहे हैं कोरोना पोसिटिव स्वास्थे विभाग में घोर ला परवाही प्रदेश का अंतिम व्यक्ती तक हो जाएगा टीका करण तब लगाउंगा वैक्सीन अखिलेश यादव प्रेश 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 यादव इनके दर्सन और उनके स्थान पर मुझे फिर आने का मौका मिला यह बहुत ही एतिहासिक स्थाल है नकेबल रुजाबाद आसपास की जन्ता बल्कि बहुत सारे गरीबों की यहां के मेहनत करने वाले किसानों की कुल देवी भी है सियर देवी के आसीरवाद मिल जाने के बाद बहुत लोगों के कश्ट दूर हो जाते हैं तमाम समस्यों का समधान हो जाता है आज जब दर्सन करने का मौका मिला हो इस इस्थान पर आने का मौका मिला है तो हम यही कामना करते हैं के उत्तब देश खुशाली के रास्ते बढ़ जाए उत्तब देश आगे बढ़े और गरीबों की उम्मीदें पूरी हो जो किसान गरीब इतने वर्सों से इंतजार कर रहे हैं के उनके जीवन में भी खुशाली आए तो आज स्थान पर आकर के यही संकल्प लिया है और मां से यही मांगा है के हर समाज आगे बढ़े खुशाली के रास्ते पर जाए सियर देवी की मानिता बहुत है मुझे याद है पहले भी आने का मौका मुझे मिला था पहले भी आने का मौका मिला था इस बार जब आ रहे हैं और चुनाओं में जा रहे हैं तो हम यह भरोसा दिलाते हैं तभी इस तमाम गरीब जन्ता को कर definitely देश सम्भिधान से चले कानून से चले और जो अधिकार सम्भिधान में और कानून में हैं और गरीबों को मिलें और इस स्थान का विकास और इस स्थान को भव कैसे बनाय जाए इस स्थान की जो मानिता है उसको और उचाईयों तक पहुचाने के लिए हम लोग काम करेंगे आज घंडा भी चड़ाया है, सिया देवी के दरसन भी किये हैं और यहां पर जो भी इस थल हैं, उन पे जाने का मुझे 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 मुखा मिला है दुख है इस बात का, के लगातार नक्सलियों और हमारी फौज का जब मुकाबला होता है, बड़ी संख्या में जान गई है मैं उन शहीदों को याद करता हूँ, उनको सिधांजली देता हूँ उनके परिवारों को जो दुख मिला है, इस दुख की घड़ी में हम है और मेरा मांग यही है, कि सरकार इन शहीदों का पूरा सम्मान करे और सरकार क्यों नाकाम हो रही है क्योंकि लगातार सरकार को मौका मिला है और जनता ने इतना बहुमत दिया है उसके बावजूद भी सरकार आखिरकार नाकाम क्यों है हमारे पहला मिल्टी में के इतने जवान शहीद क्यों हो रहे हैं या हमारी सीमाएं क्यों सुरक्षित नहीं हैं